हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल कुकुत रिखा बारिश के मौसम में पकोड़े खाना किसे पसंद नहीं होता है आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग डाल के पकोड़े जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं क्रिस्पी करा रहे और इसे बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए तोरी छिलके वाली मूंकी डाल जिसे मैंने रात भर के लिए भिगोकर रख दिया था और इसके बाद मैंने अच्छे से इसको धुल लिया धुलते वक्त हमें सारे छिलके नहीं निकालना है क्योंकि छिलके से ही बहुती क्रिस्पी पकोड़े बनते हैं तो हमें पूरे चिल तो इसे हम दो बैच में पीस लेंगे अगर आपके पास ताइम कम है और पूरी रात के लिए दाल को नहीं भिगोना चाहते हैं तो आप गरम पानी में एक घंटे के लिए भी सोख करके रख सकते हैं और उसके बाद आप इसके पकोड़े बना सकते हैं धुल कर पीस कर बाकी का तो यहां मैंने डाल को पीस लिया है अच्छे तरीके से तो दो पैच पर मैंने पूरी डाल को पीस लिया है इसके बाद हम इसमें अड़ करेंगे अनियन तो यहां पर मैंने चार से पांच मीडियम साइस के अनियन को इस तरीके से स्लाइस करके डाल दिया है रफली स्लाइस इसमें चौप करके डाल दी हैं, इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक स्वादमसार, तो यहां पर मैंने नमक डाल दिया है, और अब हमें सारी चीजों को अच्छे से मिला लेना है, तो अब हम इहां सारी चीजों को अच्छे से मिला लेते हैं, जिसे की डाल में पूरा अच् हाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है तो यह हमारा यह बैटर बनके तयार हो गया है पकोड़े का आप देख सकते हैं काफी ड्राइ है तो आपको इसमें पानी एड नहीं करना है इसी तरह की कंसिस्टेंसी का आपका यह बैटर होना चाहिए तेल भी गरम हो चुका है तो अब हम बनाएंगे मूंग डाल के पकोड़े तो जैसे हम बेसन के पकोड़े बनाते हैं सेम उसी तरीके से हमें बनाना है लेकिन यह जो मिक्षर होता है वो थोड़ा सा ड्राय होता है तो हमें क्या करना है हाथ में लेना है थोड़ा दबा के इसको गोल करना है और फिर ह में आपको ऐसा लगेगा कि पकोड़े पक गए हैं लेकिन अंदर से वो थोड़े कच्छे रहेंगे तो आप हमेशा जब भी पकोड़े फ्राइ करें भूंग डाल के तो स्लोटू मीडियूम गैस पर ही आपको इसे फ्राइ करना है आपको इसे दोनों साइड से अच्छे से प पक चुके हैं तो अब हम उन्हें पलट देंगे तो यहां मैं नाइफ की हल्प से एक एक करके पकोड़ों को पलट रही हूं इन पकोड़ों को मंगोड़े भी कहते हैं जो हमारे घर में शंकरात के टाइम पर इस्पेशली बनते हैं तो मेरी मम्मी अक्सर जब भी बनार की टी थी तो वह इसी तरीके से चाखो की मदास sir 크 की मतल्ट की फिसक्यलुकि चाखू की मदस एक एक में पखोड़ों को पलटना काफी अफाल हों जाता है लेकिन वतिनधना है जने अजा एंक सारी ही पलट जाते हैं तो थोड़ा सा वह दिफिकल्ट होता है तो आप तो आप भी मेरी मम्मी वाली ट्रिक को आजमा सकते हैं तो यहां पर हमारे जो पकोड़े हैं उसने color change करना start कर दिया है कुछ पकोड़े एक side से पक चुके हैं अभी दोनों side से पकना बाकी है तो इस stage में हम सारे पकोड़ों को निकाल लेंगे मुंग दाल के पकोड़े कहें या फिर मंगोड़े कहें दोनों ही same बात है तो यह अच्छे से पक चुके हैं तो हम इसे निकाल लेंगे तो यहां मैं इन्हें निकाल दे रही हूँ, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और क्योंकि हमने डाल को थोड़ा दरदरा पीसा था तो यह बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं आप इन पकोड़ो को चटनी के साथ खा सकते हैं, टोमैटो सौस के साथ खा सकते हैं और सबसे बेस्ट है बारिश के मौसम में आप गर्म गरम अद्रक वाली चाय के साथ इन पकोड़ो को एंजोई कर सकते हैं तो इसी तरीके से हम बाकी के पकोड़ों को भी फ्राय कर लेंगे और यहां हमारे मूंग डाल के पकोड़े बनकर तयार हो गए हैं. I hope आपको मेरी ये रेस्पी अच्छी लगी होगी. अगर आपको ये रेस्पी अच्छी लगी है तो अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ जरू शेयर कीजेगा और अपने घर में जरू ट्राय करेगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा कि आपको ये मूंग डाल प सब्सक्राइब और कमेंट